तो फ्रेंस रूबीजा के कीचन में आप लोग का स्वागत है और बहुत बहुत स्वागत है आप लोग कैसे हो आई रूप बहुत अच्छे से हो रहना भी चाहिए तो एहां पड़ में गाजर का हलुआ तो बहुत तरीके से खाई होंगी लेकिन आज हम बनाएंगे बिल्कू बहुत ही सिंपल है और जख़पट बनने वाली है बिल्कूल समय नहीं लगता है तो एहां पड़ में गाजर का हलुआ हम लोग बनाएंगे और मिल के बनाएंगे और उसके लिए क्या क्या लेंगे तो वही हम आपके साब सेर करेंगे तो चलिए हम लोग कीचन में चलते हैं और मिल के बनाते हैं यहां पड़ में माबा वाली यहां पड़ में गाजर का हलुआ जो खाने में तो बहुत टेश्टी है और यहां पड़ में हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे और आप लोग जो भी हमारे चैनल को सिस्क्राइब नहीं किये हैं तो आप लोग चलते हैं और मिल की बनाते हैं क्या बनाते हैं क्रिकी फ्रेंस हम कड़ा ही चला लिये हैं और आप nobody है हम एहां पर में हम इहां पर 4ल महिंख लगब अग्राम सेशने हम भाख मेंख्यायां डू Haus यहां पर हम दो केजी गाजर ले लिये हैं और गाजर को हम अच्छे से कदगस कर लिये हैं, आप चाहे तो मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकती हैं, लेकिन हम यहां पर कदगस कर लिये हैं, और अब यहां पर हम सारा गाजर कदगस किया हुआ, डाल देंगे, अब यहां पर करके और छोड़ देंगे यहां पर इस तरह से इसको हम चला लेंगे यहां पर देख सकती है आप खोड़ा सा हल्का सा सोप हो चुका है और अब इस जगह पर हम एक कप चीनी डाल देंगे मिठा आप जितना खाती होंगी उस हिसाब से आप यहाँ पड़ में चेनीर आड़ कर सकती हैं और अब हम इसको कम से कम यहाँ पड़ में 12 से 15 मिनट तक हम इस्थू पका लेंगे अच्छे से तो यहाँ पर हम भग के वापस से फिर छोड़ देंगे इहाँ पर में 6-7 मिनट हम इहाँ पर बिल्खूल इहाँ पर में जो गैस है कम कड़के और इहाँ पर लो कड़के छोड़ दिये थे अब इहाँ पर दिखी जो गाजर का कलर है वो आप देख सकती हैं कि कितना बढ़िया है इसमें हम बहुत ज्याधा चेनी एट नहीं किये हैं अधर मेठा आप अपने हिसार से डाल लीचेगा और अब इहाँ पर में हम क्या करेंगे तो इहाँ पर में देखे जो हम इहां पर में 2-3 ग्राम हम खुवाले लिए हैं तो एहां पर में हम 2 kg गाज़ लिए थे और एहां पर हम 3 ग्राम इसमें हम खुवाल डाल देंगे तो इस तरह से अब खुवा के तार्थ इसको हम मेक्च कर लेंगे अब एहां पर दीखे फ्रांस पूरे इहां पर में हम हलुआ को 12-15 मिनट हम हलुआ को पका लिए हैं अच्छे से अब इहां पर हलुआ का कलर आप देखिए जो कितना बढ़िया इहां पर हलुआ बन चुका है हलुआ तो हम कितना रैस्पि डाल चुके हैं और बहुत तरह कि आ इलाइची डाल देंगे इसको हम इहां पड़ में खेल बट्टा में कूट लिए हैं तो इहां पर इलाइची का टेश होगत अच्छा आता है हल्वा में तो अब इहां पर दीखिए हल्वा जो है वो बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है तो चलिए हम आप लोग के लिए सर्व करते हैं अब इहां पर दीखिए फ्रेंस हम इस तरह का एक बाउल ले लिए हैं तो अब हम इसमें क्या करेंगे यहां पर हम आप लोग के लिए हल्वा सर्फ करेंगे तो इहां पर दीखिए गर्मा गर्म इहां पर में खोए बाली हल्वा तैयार के खोए बाली गाजर की हल् हम है भी हल्वा सर्प कर दिये हैं और अब ऊपर से हम थोड़ा सा इहां पड़ में हम काजू और बादाम से गानिस कर देंगे इस तरह से तो अब यहां पिदेखी फ्रेंज आप लोग के लिए गर्मा गर्म हलवा बनके तयार है यहां पड़ में खोये वाली गाजर की हलुबा तो आप लोग सर्थ कर दिये और यहां पड़ में बहुत ही टेश्टी हलुबा है तो आप लोग जब बनाएंगी खाएंगी तब आप लोग को पता चलेगा तो आप लोग को ये मावा वाली गाजर की हलुआ कर एस भी कैसा लगा तो आप लोग हमारे चैनल को जो भी सिस्क्राइब नहीं किये हैं तो वो आप लोग सिस्क्राइब कर लीजिए और जितना हो सक कि उतना सेर करिए अपने दोस्त अपने रिस्तिदार में और चैनल को लाइक करना बिलकुल मत भूलिए और सपोर्ट भी करिए क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की बहुत ही जरूरी है तो प्लीज आप लोग हमारे चैनल को जरूर सेर करिए और सस्क्राइब करिए तो चलिए फिर मिलेंगे इसी तरह आपसे एक न्यू रैस्पी के साथ तब तक आप लोग वीडियो इंजोई करिए और बनाईए और कमेंट करके जरूर हमको बताईए और आपके लिए हमको क्या बनाना है तो भी आप हमें जरूर कमेंट करके बताईएगा और अपना अनभब हमारे अबना है ए süथ पार ए पड़ता इच्ड़ स्क्राइब हमारे साथ एल घजै बाईएव हमेंगे आपके लिए ए चंबड़ता करे भी चिएम प्रही संवाईगा तरिए हम आ सुर बताईएगा झालों करने से हमेंगें प्रण जालों वहताब हमेंगे